पहले टेंक के बेस के उपर एक पतली लियर सेंड का डाले, आख बंद दर एक और अर्गनिक कमपोस्ट ले ले लेना, एक लिए आपको ऐसा प्लांट्स चूज करना होगा, दोस्तों अगर आप एक प्लांटेट टेंक सेट अप करना चाहते हैं और वह भी मिनिमल खर्चों मे तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, और इस वीडियो में मैं आपको टेंक सेट अप करके दिखाने वाला हूँ और कुछ जरूरी टिल्स भी सेयर करने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपना एक हेल्दी टेंक से रिलेटेट सारे क्वेश्टेंस को अच्छे से डिसक करते हैं, दोस्तों एक प्लांटेट टेंक को सेट अप करने से पहले अपने टेंक को सॉल्ट वाटर से वाश करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि सॉल्ट वाटर से कोई भी हमफुल बैक्टरिया और कॉंटमिन इजली रिमोव हो जाते हैं, अगला स्टैप है टेंक का बेस हर जगा स्प्रेड करके डालना है, और एक इंपोर्टन टिप, पीछे हमें इज कम से कम, दो इंच तक डालना है और आगे एक इंच, इस तरीके से डालने से क्या होता है ना, ओबर ओल टेंक का जो लुक होता है वो काफी प्लीजिंग दिखता है और नेचरल सा लुक आता ह है जब आप प्लांट करोगे तो, और यह जो स्लोप है, रूट्स के लिए ज्यादा स्पेस प्रोवाइट करता है ताकि प्लांट्स अच्छे से ग्रोव कर सके और वाटर फ्लो को भी इंप्रूव करता है और दोस्तों हमारे दोर एक्स्पेक्टेड भाई, अमिंजन भाई करना होगा, जिसको कोई सब्स्ट्रेट की जरूत ना हो, मैं ऐसा प्लांट सबका लिस्ट में अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहां जाके चेक कर सकते हो, और एक सवाल यह आता है कि कौन सा सब्स्ट्रेट हमारे एक्वरेम के लिए बैस्ट रहेगा, त इस मिक्शेर को टैंक में evenly हर जगा स्प्रेड करना है, ताकि हर जगा proper nutrient मिल सके, और यह प्लांट को extra nutrient प्रोवाइट कर सके, और अच्छा stability प्रोवाइट करता रहे है, आपको उसके बाद water स्प्रे करना है, water को हर जगा पर गीला करना है, आपको ताकि नहों मिट्टी थू करना है, और उसके उपर आपको कोई सभी आपको sand यूज करना है, लेकिन अगर मैं आपको personally suggest करूँ कि कौन सा sand आपको यूज करना चाहिए, तो मैं आपको बस इतना काऊँगा कि construction sand पे जाना अच्छा रहता है, सस्ता क्या यार, easily मिल जाता है, easily कहीं पर घर बन रहे हैं उ तो ऐसी budget जाना है, और plus इसमें disadvantage का है, मैं आपको बता हूँ, अगर आप मानलो high-tech plant setup कर रहे हो, ठीक है, light तो देना ही देना है, तो जब आप light डालोगे तो sand क्या होता है, वो handle नहीं कर पाता है, तो उपर में एक layer बन जाता है, water filtration में अच्छा काम नहीं होता है, तो sand का का मैं आपको मना करता हूँ, मैं यूज किया हूँ, मैं यूज किया हूँ, और बार बार साफ करते रहता हूँ, बस यह है, तो इसलिए मत करना, river sand लेलो, वो ज्यादा फाइदे मन्द होता है, और आपको ज्यादा maintenance करने का भी ज़रूत नहीं पड़ेगा, और algae ज्यादा प्लांट यूज करना, पुरा heavy leaf dense plant यूज करना, पुरा भरते जाना, यह मत सोचना कि कम हो जागा, यह हो जागा, भरते जाना, जाद से जादा plant यूज करना, इससे होगा क्या, जब वो ग्रो करता है, बहुत अच्छा दिखता है, dense look आता है, और बहुत प्यारा भी लगता जब वो ग्रो करते लाएगा, तब अच्छा लगेगा, तो आपको ऐसा लगेगा, कि नहीं यह प्लांट जाता हो जागा, नहीं भाई, तु लगा, यूज करना यार, पूरा भरना, पूरा plants दबा के भरना, ठीक है, क्योंकि कम हो जाता है, जब वो ग्रो करता है, जब heavy look आ रहेंगे, और सबसे छोटा वले, फोल ग्राउंड में रहेंगा, तकि आपका टेंक जो दिखने में बहुत अच्छा लगेगा, तो आपको अगर समझ नहीं आ रहें कि कौन सा प्लांट आपके लिए सही होगा, कौन सा नहीं, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको सा प्लांट का लिश्म देंगा, वहां से आप जाके चूज कर सकते हो, सेट करने के बाद आपको CO2 सिस्टम इंस्टॉल करना है, इससे प्लांट का ग्रोथ और हेल्थ दोनों बढ़ियां रहता है, और दो वीक तक हम ऐसे ही रहने देंगे, उसमें फिल्टर एड़ करेंगे, और ऐसी रन करेंगे, ताकि यह प्रॉपरली साइकल हो सके, और आप देख सकते हो, टैंक में कुछ एल्गी ग्रो हो गया, और यह नॉर्मल बात है, और एल्गी बहुत बेनिफिट होता है, और दो वीक के बाद हम अपने टैंक में फिश इंट्रडूस कर सकते हैं, और आप आप देख सकते हो, हमारा फिश जो है, उसका कलर ही नहीं है, पूरा ऐसे ही नॉर्मल है, तो दोस्तों, इसी तरीके से मैं अपना टैंक का सेट अप करता हूँ, और मेरे टैंक बहुत हल्दी रहते हैं, और मेरे फिश भी इसी टैंक में बहुत कुश रहता है, बहुत हैपी देखिए कर पिंग